प्रेंट्स वेलकाम बैक तो मैंने कांतलव तो क्यूँकि मैं आर्मी बैग्गरांड्ड्स हूँ इसलिए मैंने सोचा आर्मी फैमिली क्वाटर्स के उपर वीडियो बनाएं आप देख सकते हो पीछे ये क्वाटर्स है निमे में मेरा क्वाटर है लास्ट रो में सबसे पहले तो मैं आपको केंट के बारे मैं बता दूँ कि केंट होता गै utilizz यह बिसिक्ली एक एडिया होता जहां पर कैई यूनिट होती आर्मी की इस और उस ए अरिये में उसी को केंट का जाता है अब उस केंट में बहुत सारे quarters होते हैं और बहुत सारी unit होती है व्यू दिखांगा उसके बाद अपने quarters में आएंगे तब आपको अपने quarter का व्यू दिखांगा और यह जो एरिया है exact location तो मैं आपको नहीं बता सकता for the security reasons बट आपको पूरे केंट का चलो आपको नजारा दिखाते हैं मैं आपको बता दूँ जहां पर भी यह can't होता है ना कहीं भी किसी भी जगा पर वहां पर पेड बहुत जादा तो है मेरे प्रसमें बहुत जादा पेड़ है आम के और अम्रूद के तो देख सकते कितने सारे पेड़ हैं अब यह आगे सारे जो सामने दिखा है यह रास्ता है चर्च वाला रोट का इससे थोड़ी ही आगे आर्मी स्कूल है छोटे बच्चो का आर्मी स्कूल वह आपको दिखा है यह राच छोटे बच्चो का प्री प्राइमरी स्कूल जिसका नाम है कोबरा आर्मी प्राइमरी स्कूल और यह आगी सेकंड रो की जो लाइन है केंट क एक रो जिसमें हम रहते हैं और यह सेकंड रो है जो कौटर सोड़े दूर हैं इस साइड में ही पढ़ते हैं सारे कौटर से यह है चिंडर्न्स पार्क सब एरिया और यह जो जगा है जदोनाथ सैने किन से इस जगा को अभी बंद कर रख रहा है और अभी इसको फिल्हाल बंद कर रख रहा है आपके वीडियो में और कोविट के वजए से सारा कुछ बंद है और इसके जस्ट थोड़े से आगी बास्क बास्केट बॉल कॉट इसको कॉम्पलेक्स भी घा जाता है कॉम्पलेक्स ना सारी चीज मिलती है उचो शॉपिंग आप कर सकते हो चैंट में अंदर हो थो भार्डानी कोई है रोटी है कितने सारे रोड है नहां कर साइड में यह जान्ट का एक और सभी हिल्या यूट कि अग्या चलो कर दो बहुत बड़ा है यह भाई आर्मी को ग्राउंड यहां पर यूनिट अपनी पीटी के बास एकसराइज कर गी है यह तो एक यूनिट का और भी उनिट की बाकी है और इसके सामने है एटी और एपी जहां पर इन्वार्मेंट अब बार जो आजाता है यहां पर स्विमिंग पूल, बैडमिंटन कोर, बास्केट बॉल सब चीज़ और कोई भी सीवी लेने हैं पर कोई नॉर्मल पड़ा भी यहां पर आने सकता है और इसके लेफ्ट साइड में है एक और रास्ता यह बंद कर रखा है अभी जिदा से मैं कोरेज भी जाता हूं सामने है आमो का बाग जहां पर अभी अभी नगाए गए है बहुत सारे आम लगाए गए है लगए 100 से जाधा पेड़ है अर इस साइड दूसरी साइड भी लेफ्ट साइड भी 100 से जाधा पेड़ है और यह है एक और यूनिट मैंना आपको घातना है कि इस के एंड में बह तो चलिए अपने केंट की ये वाला पोड़ा हुसता है तो चलिए अपने इसके कॉर्टर साप को दिखाते हैं फिर से पहला आपको ये यूनिट का पीछला हिस्सा है कि इतने शारी इतीन की पता नहीं कौन से जगह बनी हुई है और अब भर्याली भी देख सुनते किसना जा अब मैं तरूँगा स्टिक को लंबा और शायद अपको बावाल आई नहीं हुई है कि इसी में मेरा कॉर्टर से और आपको उससे पहले ये सारे कॉर्टर सिखा देता हूँ मेरा कॉर्टर बिल्कुल लास्ट में है लास्ट होके कि अबर बहुत सारे पेड़ आमका पेड़ है एक सामने का पेड़ है और ये कुछ पीछे वाजे कवाटर है आगे चलते हूं और होट है अपको कवाटर 대해서 है और हम आगे वापस इस जगह पर इसाम पर हमने अपनी वीडियो शुरू की था स्टार्टिंग में वाफ रहा है कि आपको अपनी क्वाटर्स में दखांगों यह अपनी क्वाटर्स है और लास्ट वमें हमारा क्वाटर है यह वाला जिसमें में रिगाड़ घड़ी है इसके उपर वाला क्वाटर है यह हमारा क्वाटर है और वीडियो को अगर और और भी अंदर से देखना आपको यह वाटर्स तो वीडियो में कमेंट करें यह अंदर वाला पार्ट भी दिखाएं एक उसके बाद मैं आपको अंदर वाला पार्ट दिखाऊंगा यह भी बहुत अच्छा है अंदर वाला पार्ट सारी वेसलीटी अविलेवन है तो वाई दाट सौल फूर वीडियो और थैंक्स वर वाचिंग